हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस sainik समाचार चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में बहुत इम्पोर्टेंट डिस्कस करना चाह रहे हैं और ये pensioners के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। एक तो जो दोस्तों sparsh pension ने कुछ नई मॉड्यूल इम्प्लीमेंट किया, sparsh pensioners ने pensioners की सुविधा के लिए, pensioners को कोई दिक्कत ना हो उसके लिए जो है ऑलरेडी पूरा ऑनलाइन सिस्टम बना दिया गया है। उसके बावजूद दोस्तों बहुत सारे जो pensioners हैं उनको दिक्कत आ रही है, किसी का जो है टैक्स ज़्यादा कट जा रहा है, किसी का डीए प्रॉपर शो नहीं हो रहा, कई कई लोगों के जो आधार कार्ड वेरीफाई नहीं हो पा रहे हैं, तो तमाम जो है ppo में कई चीज़ें गलत आ रही है, कई चीज़ें अपडेट नहीं हो रही। दोस्तों एक साथ इन चीज़ों को फिक्स करना बहुत मुश्किल है। वैसे sparsh काफ़ी कुछ स्टेबल हो चुका है, लेकिन कई बार जो है हमें नहीं पता या मेरी नॉलेज नहीं है उतनी और मैं उसको यूज़ कर रहा हूँ, तो अल्टीमेटली वो सिस्टम का फॉल्ट नहीं है। तो उस केस में दोस्तों काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। पहले क्या था, पहले सिस्टम जो था, जो भी नया सिस्टम बनाया गया था उसमें दिक्कत आ रही थी, लेकिन दोस्तों अब क्या चेंज है, अब चेंज ये आया है कि सिस्टम तो ठीक हो गया है, लेकिन सिस्टम को यूज़ करने का तरीका, उस वजह से भी कई सारी गलतियाँ हो रही हैं और उसकी वजह से कई लोग देख पा रहे हैं कि उनका डीए प्रॉपर नहीं हुआ, पेंशन का जो रिवीजन है वो प्रॉपर नहीं हो रहा, जो पेंशन की स्लिप है वो उसमें प्रॉपर रिकॉर्ड्स नहीं आ रहा। तो दोस्तों ये सारी की सारी चीज़ें जो है अभी भी इश्यूज़ आ रहे हैं। इसी को देखते हुए दोस्तों अभी लेटेस्ट जो है sparsh ने एक नया मॉड्यूल जोड़ा हुआ है और ये नया मॉड्यूल है sparsh में ग्रीवेंसेस का। हर जगह होता है, लेकिन अब ज़्यादा हो रहा है तो उसमें क्या होता है कि आपको फ़ोन करके बात करना है, फिर वो आपका सोल्यूशन देगा, उसमें आपका फ़ोन मिलता नहीं, उनका फ़ोन नहीं मिलता, कभी फ़ोन नहीं उठाते, तो आपको वेट करना पड़ता है। अब क्या है कि sparsh ग्रीवेंसेस में जो है जो कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो कि सभी को आ रहा है, कई लोग, और वो प्रॉब्लम्स क्या है, वो सिस्टम की प्रॉब्लम नहीं है, वो pensioners को ये नहीं पता चल पा रहा कि कहाँ जाना चाहिए, कहाँ ये चेक करना चाहिए, अगर मेरे को डीए में दिक्कत आ रही है तो क्या करना चाहिए। तो या तो बार बार आप फ़ोन उठा के उनको फ़ोन करो और सुनो, या एक तरीका ये है कि उन्होंने वेबसाइट पे ही एक अपना ग्रीवेंसेस का पूरा का पूरा एक डॉक्यूमेंट बना रखा है, वहाँ पे आप जाके sparsh की वेबसाइट पे जाइए, एफ ए क्यू पे क्लिक कीजिए और वहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा। तो sparsh का एक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सब कुछ अब sparsh में माइग्रेट हो रहा है। अब अगर सब कुछ sparsh में माइग्रेट हो रहा है तो आपको sparsh अच्छी तरह से यूज़ करने आना चाहिए, कहाँ पे आपको अपनी जो है इश्यूज़ रेज़ करने, वो सब के सब जो है इसमें आना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि PCDA की जो है कुछ दिन पहले जो मैसेज आया था या कुछ दिन पहले जो खबर आई थी उसमें क्या था कि PCDA की किसी ने नकली वेबसाइट बनाने की कोशिश की और उससे जो है pensioners की डिटेल जानने की कोशिश की। तो दोस्तों इसका हम यही कह सकते हैं कि ऐसी कोई भी चीज़ हो, अभी तक तो ये आपका जो है आपको एसएमएस भेज के, आपको ईमेल भेज के, इन सब चीज़ों की तरफ़ कोशिश करते थे। अब इन्होंने वेबसाइट ही बना ली है। अब वेबसाइट बना ली है, इसका मतलब ये है कि ये वाला पार्ट रहता था जो कि उन्होंने अपना उसमें भी हाथ साफ़ कर लिया। तो दोस्तों, खासकर pensioners के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी चीज़ करने से पहले एक बार ज़रूर कंफर्म करें कि ऑथेंटिक है कि नहीं, क्योंकि हर चीज़ अब ऑनलाइन हो चुकी है। तो ऑनलाइन हो चुकी है, इसका मतलब है कि अब ज़्यादा जागरूक रहने की ज़रूरत है। दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए और PCDA की तरफ से। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.